गाइस Windows 11 की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कैसे Windows 11 के अंदर किसी यूज़र अकाउंट का पासवर्ड डिलीट कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। सो Windows 11 के अंदर गाइस अगर आपने आ, किसी अकाउंट के ऊपर पासवर्ड लगाया है और अभी आप उस पासवर्ड को रिमूव करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर स्टार्ट के ऊपर क्लिक करना है। स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर लेने के बाद गाइस आपने यहाँ पर सर्च करना है कंट्रोल पैनल। यहाँ पर मैं ऑलरेडी इसको सर्च कर चुका हूँ तो मैं इसको ओपन कर देता हूँ। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद गाइस आपने यहाँ पर फाइंड आउट करना है यूज़र अकाउंट्स को एंड then आपने यूज़र अकाउंट्स के ऊपर क्लिक करना है। यूज़र अकाउंट्स में जाने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मैनेज अनदर अकाउंट, तो आपने यहाँ पर मैनेज अनदर अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि न्यू यूज़र जो है ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। सो अगर आप किसी यूज़र का पासवर्ड रिमूव करना चाहते हैं तो आपने यहाँ पर उस यूज़र के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद गाइस अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चेंज पासवर्ड का, आपने चेंज पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं new password, confirm password and type a password hint. So आपने इसको एम्प्टी छोड़ना है एंड आपने जस्ट चेंज पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर लेना है। चेंज पासवर्ड के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका जो पासवर्ड था वो रिमूव हो गया है, right. So that's it and this is how you can remove password from a user account in Windows 11। आप इसी तरह Windows 11 के अंदर आ, किसी भी यूज़र अकाउंट से पासवर्ड रिमूव कर सकते हैं। एंड आज की वीडियो में बस इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.